हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम HPSSC investigator का previous year question paper discuss करेंगे, जिसमें हम HPGK का पोर्शन कवर करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, शिवालिंग दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नौर, लाहौल स्पीति, कुल्लू या शिमला? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Kinnaur. Next question है, हरगर्न पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सिरमौर, मंडी, लाहौल स्पीति या सोलन? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C Lahaul Spiti. Next question है, हिमाचल प्रदेश की हिमालयी वैली जो सबसे दूरस्थ है, Parvati valley, Siraj valley, Wular valley या स्पीति वैली? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Spiti valley. Next question है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? Gefang glacier, Mukila glacier, Miyar glacier या बड़ा शिगरी ग्लेशियर? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बड़ा शिगरी ग्लेशियर। अगर बात की जाए बड़ा शिगरी ग्लेशियर की, यह लाहौल स्पीति जिले में स्थित है और इसकी लंबाई 25 किलोमीटर है। साथ ही साथ इसी ग्लेशियर से चंद्रताल झील भी बनी हुई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के मिरथल को छोड़कर पंजाब में जाती है? सतलुज, व्यास, रावी या चिनाब? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी व्यास। अगर दोस्तों बात की जाए व्यास नदी की, यह कांगड़ा जिले में पालमपुर तहसील के संघोल से प्रवेश करती है और मिरथल से कांगड़ा को छोड़कर पंजाब में जाती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमंत संघ ने हिमाचल प्रदेश की किस झील को लोहित सरोवर कहा था? चंद्रताल झील को, सूरजताल झील को, नाको झील को या या सुकेती झील को? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चंद्रताल झील को। अगर दोस्तों बात की जाए चंद्रताल झील की, यह 4270 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसी झील से चंद्रा नदी का उद्गम होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का मुख्यालय कहाँ है? कालपा, काजा, रिकांगपियो या पू? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी रिकांगपियो। अगर दोस्तों बात बात की जाए किन्नौर जिले की, इसकी स्थापना 1960 में हुई थी और इसका क्षेत्रफल चार छः हज़ार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर है। और अगर बात की जाए किन्नौर जिले की जनसंख्या घनत्व की, किन्नौर का जनसंख्या घनत्व तेरह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है और यहाँ पर एक विधानसभा सीट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरी सिंह म्यूजियम संग्रहालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? नाहन, सोलन, धर्मशाला या चंबा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चंबा। अगर दोस्तों बात की जाए भूरी सिंह संग्रहालय की, इसकी स्थापना 1908 में राजा भूरी सिंह के द्वारा की गई थी और यह चंबा शहर में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरनगर शहर की स्थापना किसने की थी? अजबर सेन ने, गरुड़ सेन ने, बहुसेन ने या वीर सेन ने? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गरुड़ सेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाडा महल हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ज्वाली, शाहपुर, राजनगर या कोट कहलूर? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजनगर। अगर दोस्तों बात की जाए राजनगर की, यह चंबा जिले में स्थित है और नाडा महल का निर्माण राजा उमेद सिंह ने करवाया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन पहाड़ां दा बुलबुल के नाम से लोकप्रिय है? भज्जू राम, बाबा काशीराम, कृष्णानंद स्वामी या पंडित पद्मदेव? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बाबा काशीराम। अगर दोस्तों बात की जाए पहाड़ां दा बुलबुल के नाम की, तो इन्हें यह नाम सरोजनी नायडू के द्वारा दिया गया था। साथ ही साथ बाबा काशीराम को पहाड़ी गांधी के नाम से भी जाना जाता है, जिन्हें यह नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। आपने यह याद रखना है क्योंकि कई बार ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध हरिराय मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? चंबा, मनाली, प्रागपुर या चौपाल? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चंबा। अगर दोस्तों बात की जाए चंबा के हरिराय मंदिर की, इसका निर्माण लक्ष्मण वर्मन के द्वारा करवाया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी ने किस वर्ष कांगड़ा के किले को बर्बाद किया था? 1009 एडी में, 1012 एडी में, 1019 एडी में या 1026 एडी में? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1009 एडी में। अगर दोस्तों बात की जाए 1009 की, क्योंकि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि 1009 में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय कांगड़ा का राजा कौन था, तो उस समय कांगड़ा का राजा जयचंद जयचंद था, जिसे जगदीश जगदीश चंद के नाम से भी जाना जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए महमूद गजनवी की, इसने भारत पर सतारह बार आक्रमण किया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जसवां राजसी राज्य की स्थापना किसने की थी? वीरचंद ने, हरिचंद ने, पूर्वचंद ने या संसार चंद ने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्वचंद ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने सिरमौर राजसी पर नियंत्रण किया और तेरह सौ उनासी एडी में अपना हिस्सा बनाया? अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने या इब्राहिम लोदी ने? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Firoz Shah Tughlaq ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? S Chakravarti, N C Mehta, K C Mehta या डॉक्टर वाई एस परमार? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों option number A, S Chakravarti. अगर दोस्तों बात की जाए हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल की, तो मेजर जनरल हिम्मत सिंह हिमाचल प्रदेश के पहले उपराज्यपाल थे। और अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य आयुक्त की, तो एन सी मेहता हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य आयुक्त थे। आपने हमें कमेंट करके बताना है कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम विधानसभा सचिव कौन थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? चार, पाँच, छः या आठ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पाँच। अगर दोस्तों बात की जाए सोलन जिले के विधानसभा क्षेत्रों की, तो इनका नाम आर्की, दून, कसौली, सोलन तथा नालागढ़ है। यह सोलन जिले के पांच विधानसभा क्षेत्र हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की रेणुका पन बिजली परियोजना की कार्यान्वयन संस्था कौन सी है? H P S E B, N T P C, N H P C या H P P C L? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, H P P C L. अगर दोस्तों बात की जाए इस जल विद्युत परियोजना की, इसकी कुल उत्पादन क्षमता 40 मेगावाट है और यह गिरी नदी पर बनी हुई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्थी हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? लाहौल स्पीति का, कुल्लू का, बिलासपुर का या हमीरपुर का? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कुल्लू का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, माहूनाग मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? करसोग, नग्गर, काजा या सुजानपुर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए करसोग। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।